स्टाप्लस के पॉपलर शो ये हैं मौभबतें के आने वाले एपिसोड में हम देखने वाले हैं कि कि इशिदा ने साइन कर लिये हैं अपने मौत के पेपर्स वो भी सिफ पिहू और रमन को बचाने के लिए जैसा कि अब तक हमने शो में देखा है कि किस तरह से रमन और इशिदा की लाइफ में एक नया टना चुका है और ये टन है पिहू दरसल पिहू शो में हो गई है किड्नैप और इसका पूरा इलजाम जाता है सिमी को लेकिन सिमी बड़े ही चाला किसे इस पूरे वाक्य के लिए इशिदा को ही ब्लेम करती है और रमन के सामने ये प्रूफ करना चाहती है कि इशिदा कितनी गलत है अब वहीं दूसरी और इशिता बिल्कुल नहीं शादी कि उनकी वज़ा से या फिर किसी की वज़ा से पिहू को कोई भी तकलीफ आए वैसे मैं सिमी रमन को पुलिस को कॉल करने के लिए कहते हैं तकि पुलिस आकर खुद ही इस बात का पता लगाए कि आखिर पिहू है कहा और साथ ही सिमी रमन को इस बात को लेकर भी भड़काते हैं कि के हो सकता है कि इशिता पिहू को खतम कर दे रमन को सिम्मी ये बात याद दिलाती है कि किस तरह से इशिता ने ही अनन्या का कतल किया था और इसके बाद अब इशिता हो सकता है पिहू को भी माल डाले लेकिन इन सभी के बावजुद इशिता के पास एक अन्नो नमबर से फोन आता है जो कि उनसे कहते हैं कि अगर वो पिहू को जिन्दा देखना चाहते हैं तो अपने मौत के फर्मान पर दस्ताखत करें जिसकी वज़ा से पिहू तो बढ़ जाएगी लेकिन इशिता की जान पढ़ जाएगी खत्रे में अब इशिता बिना सोचे समझे उस ब्लैक मिलर की बात सुनने के लिए तयार हो जाती हैं अब ये देखना वाकिये दिल्चस्प होगा कि किस तरह से इशिता पिहू को बचाती हैं आपको क्या लगता है शेयर कीजे कमेंट बॉक्स में और टीवी सिट्वी तमाम इसे खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टीवी प्रैम टाइम